कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, करंट टाइम के अंदर Wazirx एक्सचेंज और उसकी जो ऑफिशियल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वो फीडबैक फीडबैक खेल रहे। लास्ट 45 दिन से ज़्यादा हो चुका है इसका एक्सचेंज हैक है, यूजर्स अपने फंड्स को विड्रावल्स नहीं कर रहे हैं। तो भी यहाँ पर यूजर्स को अपडेट देना बनता है कि वज़ीरएक्स के पास से क्या अपडेट आ रहा है। लोगों ने कुछ फीडबैक देना शुरू किया है और उसके सामने वज़ीरएक्स ने आंसर देना शुरू किया है। उसके अंदर एक बात ये भी सामने आया है कि इसके अंदर कहीं ना कहीं Binance भी जिम्मेदार है, ऐसा वज़ीरएक्स का कहना है। साथ ही साथ Withdrawals कब देंगे ये लोग, कोर्ट कहेगा तब पैसा वापस करेंगे, ऐसा भी यहाँ पर हमारे सामने कुछ चीज़ें आई हैं। तो कुछ फीडबैक्स हैं उसे देख लेते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। उम्मीद करता हूँ आप जितने भी यूज़र्स यहाँ पे वीडियो देख रहे हैं वो सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि काफ़ी काम की चीज़ें हम लाते हैं। तो दोस्तों, वज़ीरएक्स इंडिया का बिटकॉइन एक्सचेंज जो ट्विटर अकाउंट है, इसका ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है, दो घंटे पहले तकरीबन तकरीबन उसका कहना है कि हमारे पास काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए हैं उसके एप्लीकेशन के थ्रू। तो कुछ आईएमपी सवाल है उसके रिप्लाई इन लोगों ने दिए हैं। सबसे पहला सवाल है कि why can not Zetai just reopen crypto currency withdrawals now. किसी यूजर्स ने पूछा है कि जेटाई मतलब अभी जो केस वगैरह चल रहा है, विड्रावल्स वगैरह कौन सी कंपनी के हाथ में है, तो जेटाई प्राइवेट लिमिटेड जो कि सिंगापुर बेस्ड एक एंटिटी है, वज़ीरएक्स का पेरेंट कंपनी है, उसके हाथ में है, क्योंकि क्रिप्टो वगैरह वो संभालता था। तो किसी ने पूछ लिया कि जेटाई अभी क्रिप्टो करेंसी का विड्रावल्स क्यों शुरू नहीं करता है, तो आंसर दिया है कि साइबर अटैक हुआ है एक्सचेंज के अंदर 18 जुलाई 2024 को, और लार्ज वॉल्यूम के अंदर E R C twenty token से वो अफेक्टेड हुए हैं। उसके अलावा जितने भी टोकन से इन प्लेटफॉर्म के पास कंट्रोल है, मतलब जेटाई के पास कंट्रोल है, बचे हुए टोकन्स और बचा हुआ जो फंड्स है उसका कंट्रोल जेटाई के पास है, ऐसा कहना है। बट अभी Withdrawals बचा हुआ फंड्स भी इसलिए नहीं दे रहे क्योंकि इसका ऐसा कहना है कि इसके अंदर लीगली हम पैसा वापस करेंगे, इसके अंदर कोर्ट का इन्वॉल्व होना बेहद ज़रूरी है। कोर्ट कहेगा बाद में हम पैसा वापस करेंगे। क्रेडिटर्स का डिस्ट्रीब्यूशन तब शुरू होगा जब कोर्ट की तरफ से अप्रूव आएगा, क्योंकि बचा हुआ पैसा हम डायरेक्टली नहीं दे सकते हैं, क्योंकि कंप्लीटली पैसा नहीं दे रहे हैं ना, इसलिए ऐसा इसका कहना है। सेकंड चीज़, किसी ने पूछा है कि when I am I going to be able to withdraw crypto currency, crypto currency को कब हम विड्रॉ कर पाएंगे? तो यहाँ पर जेटाई ने कहा है कि सिंगापुर के अंदर जो अभी इन लोगों ने एप्लीकेशन फाइलिंग किया है, एक प्रपोजल फाइलिंग किया है हाई कोर्ट के अंदर, तो जैसे ही सिंगापुर का हाई कोर्ट इसे अप्रूव दे देता है तो फिर उसके टर्म्स एंड कंडीशन के साथ हम विड्रावल शुरू करेंगे। और साथ ही साथ इन लोगों ने कहा है कि टाइमिंग छः महीनों का लग सकता है, एक्सपेक्टेड टाइमिंग है छः महीने कहा गया है, बट कोर्ट कभी भी अप्रूव दे सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करेंगे तो किसी यूजर्स का सवाल है कि अगर मैनेजमेंट क्लियर नहीं है, अगर जेटाई ये डिसीजन नहीं ले सकता है तो भी क्यों लिया? अगर प्लेटफॉर्म का ओनरशिप जेटाई के पास नहीं है, आप लोगों ने डिसीजन क्यों ले लिया? क्योंकि मैं एक बार आपको Explain कर देता हूँ, Wazirx का ऐसा मानना है कि जेटाई जो कंपनी है उसका कनेक्शन Binance के साथ है और जेटाई को इसीलिए खड़ा किया गया है कि Binance Wazirx को एक्वायर कर सके, डायरेक्टली तो नहीं कर सकता है, इसका कोई कंपनी होना चाहिए, पेरेंट कंपनी। तो इन लोगों ने सिंगापुर के अंदर एक पेरेंट कंपनी जेटाई को ओपन किया था, जेटाई प्राइवेट लिमिटेड, और उसको एक्वायर किया था Binance ने, ऐसा कहना है। तो आप लोगों ने डिसीजन कैसे ले लिया? अगर आपके पास ओनरशिप वगैरह नहीं है तो डिसीजन ले कैसे लिया, ये अनक्लियर है। तो जेटाई ने यहाँ पर आंसर दिया कि 23 जनवरी 2024 से Binance के साथ हमारे कुछ प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, Binance सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो 23 जनवरी के बाद ये सारा का सारा जो फंड्स है वो जेटाई संभाल रहा है, ऐसा यहाँ पर उसका कहना है कि जितने भी डिपॉजिट्स वगैरह आते हैं, बैलेंस वगैरह हैं, वो सारे के सारे जेटाई के पास थे। तेईस तारीख से Binance से वो सपोर्ट नहीं कर रहा है और हमारे साथ प्रॉब्लम भी चल रहे हैं। अब Binance का ये मामला सुलझने में काफ़ी ज़्यादा टाइमिंग लग सकता है, तो हम लोगों ने सोचा कि यूजर्स को कैसे पैसा वापस दिया जाए, इसलिए यहाँ पर हम लोगों ने एक्शन ले लिया। तेईस तारीख से Binance के साथ प्रॉब्लम है और हो सकता है कि Binance के साथ सॉल्यूशन आ जाए, और सॉल्यूशन आएगा तो जेटाई का ऐसा कहना है कि तो बाद में जेटाई जिम्मेदार नहीं रहेगा, फिर जिम्मेदार रहेगा Binance। तो अभी तो ऐसा कहना है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करेंगे, किसी ने सवाल किया है कि जेटाई ने इंडिया के अंदर क्यों केस नहीं किया? ये मैटर एनसीएलटी या तो फिर एनसीडीआरसी इंडिया के अंदर हैंडल कर सकता था, बट ऐसा क्यों नहीं किया गया? तो यहाँ पर जेटाई ने आंसर किया कि जेटाई जो एंटिटी है वो सिंगापुर बेस्ड है और प्लेटफॉर्म का जितना भी एसेट एंड ओनरशिप है वो कहीं ना कहीं कहेंगे तो Binance से साथ, Binance के साथ मामला जुड़ा हुआ है, क्योंकि जेटाई को एक्वायर किया है Binance ने, वो Binance का ही ऐसा मानना है, अभी तो ऐसा ही कह रहा है Wazirx, ठीक है, बाद में पता नहीं क्या क्लैरिटी आती है। और Binance के साथ प्रॉब्लम वगैरह चल रहे हैं, तो अब केस कहाँ पे किया जाएगा? अगर सिंगापुर बेस्ड एंटिटी है जेटाई प्राइवेट लिमिटेड, ठीक है, और वो Binance का है और Binance के साथ प्रॉब्लम चल रहा है जनवरी से, तो जब तक Binance का मामला सुलटेगा नहीं तब तक तो कुछ हो नहीं पाएगा। तो अभी जेटाई करना चाहेगा तो वो सिंगापुर के अंदर कर देगा, ठीक है। और Binance का मामला सुलझने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है और साफ साफ कहा है कि अगर Binance का मामला सुलझ जाता है, Binance का अनबन सुलझ जाता है, तो सीधा सीधा Binance जिम्मेदार होगा और फिर रीपेमेंट भी Binance को ही करना पड़ेगा। आगे यहाँ पर किसी ने सवाल किया है कि आप लोगों का ये जो चोरी किया गया फंड से यूजर्स का लॉस हुआ है उसे रिकवर करने का क्या प्लानिंग वगैरह है। तो यहाँ पर Wazirx ने आंसर दिया है कि इसके सॉल्यूशन के लिए हम पूरी कोशिश करेंगे, फंड्स को रिकवर करने की कोशिश करेंगे ट्रैकिंग के द्वारा, ट्रैकिंग के द्वारा, ट्रेसिंग के द्वारा यहाँ पर फंड्स को रिकवर करेंगे और बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करेंगे रिकवरी करने के लिए और कैसे भी करके ट्रैक करके ये फंड्स को रिकवर करेंगे। प्लस यहाँ पर ये भी कहा है कि हम ऐसे ऐसे प्रोडक्ट के अंदर इम्प्लीमेशन करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट किया जाए और प्रॉफिट किया जाए और साथ ही साथ हमारे प्रॉफिट में से हम यूजर्स को प्रॉफिट है शेयर करेंगे और आपका फंड्स रिकवर करवाने में मदद करेंगे। बड़े बड़े लोगों से पार्टनरशिप करेंगे और फंड्स भी रेज करेंगे। यहाँ पर इसका एक उस प्लानिंग है कि भाई कुछ ऐसे प्रोडक्ट लाएंगे, उसे इम्प्लीमेंट करेंगे, रेवेन्यू जनरेट करेंगे और रेवेन्यू में से कुछ रेवेन्यू यूजर्स को शेयर करेंगे। प्लस ऐसे ऐसे पार्टनरशिप करेंगे, वीसी से पार्टनरशिप करेंगे ताकि वहाँ से फंड्स रेज किया जाए और यूजर्स को पैसा वापस दिया जाए। और कोशिश ये भी रहेगी कि चोरी किया गया फंड्स को भी हम रिकवर करें, कैसे भी करके इसको इम्प्रूव करें, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैकिंग करें, बड़ी बड़ी कंपनियों से पार्टनरशिप करें। आगे का सवाल यहाँ पर देखेंगे कि कब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि प्लेटफॉर्म के अंदर Trading रिज्यूम हो, Trading कब शुरू होगा, क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो आंसर यहाँ पर दिया गया है कि जो कोर्ट के अंदर अभी केस चल रहा है, जब तक हम क्रिप्टो का Withdrawals आप लोगों को नहीं दे देंगे तब तक हम यहाँ पे Trading को शुरू नहीं करेंगे। पहले यूजर्स का पैसा है वापस करेंगे, चाहे पचपन परसेंट हो, चाहे या कहीं से फंड्स रेज रेज हो जाए सौ परसेंट हो, चाहे पचास परसेंट हो। अभी यहाँ पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगर Wazirx ठीक है, एक अंदाज़ा है, तो Wazirx आपको पचपन परसेंट तक पैसा वापस कर सकता है अभी इन दिनों के अंदर, जितना भी मामला मुझे समझने में आया है। तो पैसा देने के बाद ये लोग क्या करेंगे, आने वाले छः महीने तक तो शायद प्लेटफॉर्म ओपन नहीं होगा क्योंकि छः महीने का टाइमिंग लिया है, और जैसे ही कोर्ट अप्रूव देगा उसके बाद ये लोग विड्रावल शुरू कर सकते हैं और विड्रावल शुरू होने के बाद ये लोग हैं वो Trading को शुरू करेंगे। तो पैसा जब तक वापस नहीं आएगा तब तक इन लोगों का प्लानिंग नहीं है कि Trading को शुरू किया जाए। आगे यहाँ पर ये भी कहा गया है, यूजर्स ने सवाल किया है कि क्या कुछ आपके स्पेशल क्रेडिटर्स को आप लोग पैसा वापस दे देंगे।
क्या सीक्रेटली आप किसी को पैसा वापस कर देंगे, ऐसा होगा? तो यहाँ पर कहा है कि नो, ऑल प्लेटफॉर्म यूजर्स हमारे लिए सेम है, हमारे लिए सब एक है, मतलब हमारे लिए सब लोग सेम है। हम किसी को ऐसा नहीं करेंगे कि हमारा कोई जान पहचान वाला बंदा होगा और उसको पैसा वापस करेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, ऐसा यहाँ पर कहा गया है। तो ये थे आज की कुछ आईएमपी अपडेट्स, मतलब कि आंसर Wazirx ने दिया हुआ है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। और मुझे एक क्लियर नहीं हो रहा है कि 55% फंड्स अगर इस लोगों के पास है तो वापस क्यों नहीं दिया। तो वहाँ पर एक आंसर तो उसने दिया है कि हम ऐसे डायरेक्टली नहीं दे सकते हैं क्योंकि यूजर्स का काफ़ी ज़्यादा फंड्स है वो अफेक्टेड हुआ है और अब कुछ ये लोग प्लानिंग करेंगे और कोर्ट जब तक शायद अप्रूव नहीं देगा तब तक ये लोग पैसा है वो वापस नहीं करेंगे। तो प्लानिंग के साथ देना है और बीच में कोर्ट को रखना है ताकि लीगली इसको प्रोसेस किया जाए, इसलिए इन लोगों ने पैसा वापस नहीं दिया है, वो रीज़न दिया है। प्लस Binance का भी कहीं ना कहीं नेम आ रहा है कि जो जेटाई प्राइवेट लिमिटेड है वो Binance ही चलाता था पहले, बट Binance 23 तारीख से ठीक नहीं चल रहा है, दूर चला गया है और उसके बीच में प्रॉब्लम हो गया है। अगर उसका सोल्यूशन आ जाता है तो डायरेक्टली जिम्मेदार Binance होगा। बाकी ये सभी चीज़ें देखने के बाद आपको क्या लगता है कि क्या ये हैकिंग जानबूझ के किया गया है? क्या सही में हैक हुआ है? क्या यूजर्स को पैसा वापस मिल जाएगा? क्या Binance आएगा सामने? क्या Binance अगेन जेटाई को चलाएगा और Binance यूजर्स का पैसा वापस कर देगा? आपके दिमाग में क्या चल रहा है? मैं तो चाहता हूं कि Binance आ जाए और यूजर्स को सौ टका पैसा वापस कर दिया जाए।